Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बच्चों आज हम लोग बात करेंगे NTSE के एग्ज़ाम की जो उड़ीसा में हुआ था स्टेज वन 2020, और उसके क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे और उसके सोल्यूशन भी। हम NTSE की पूरी सीरीज़ बता रहे हैं बच्चों। NTSE एक एग्ज़ाम होता है जिसमें गवर्नमेंट नाइन टेंथ क्लास के जो बच्चे, जो टेंथ क्लास में बच्चे होते हैं, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है क्लियर करने पर। स्टेज वन सब स्टेट्स का अपना अपना होता है, stage two all India level पर होता है। स्टेज टू का paper, stage one twenty twenty paper, twenty nineteen paper सब हमारे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल हैं। NTSE stage 1 2020 की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं जो कि उड़ीसा स्टेट का है। तो पहला क्वेश्चन है कि gymnosperm is the term used for, तो हम जानते हैं बेटा सभी कि जिम्नोस्पर्म के अंदर नेक्ड सीड्स होती हैं जबकि एंजियोस्पर्म में कवर्ड। तो ये तो होगा जिम्नोस्पर्म के लिए आंसर। तो इस क्वेश्चन का कवर्ड सीड्स जो हैं वो एंजियोस्पर्म से अगर क्वेश्चन होता तो हम मार्क करते हैं। फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन की अगर हम बात करते हैं तो ए एंड बी ऑप्शन की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये होते हैं सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स में, ज़्यादातर सिंगल सेल्ड में होता है ये। और जो हेयर लाइक सीलिया स्ट्रक्चर्स हैं वो हमारे जैसे कि फ्लैजिला स्ट्रक्चर्स हैं वो हमारे बॉडी में जैसे कि ट्रैकिया में या इस तरीके के जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स होते हैं वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, respiratory tract and single celled organisms. Niacin एक इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट फूड है जो कि फिशेज में मिलता है, which is an animal product. It is a form of what? आपसे अगर ये क्वेश्चन किया जाए कि नियासिन एक इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है तो niacin is vitamin B three बेटा। बी टू की अगर बात करें तो यहाँ पर आप राइबोफ्लाविन कह सकते हैं। बी वन की बात करें तो थायमीन कह सकते थे नाम उसका हम, और अगर बी ट्वेल्व की बात करें तो इसे हम लोग कहते हैं साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन। तो यहाँ आंसर हो गया ए। मैच द लिस्ट, तो आप देखेंगे रिड्यूस का मतलब क्या होता है बेटा, तो रिड्यूस का मतलब होता है कि आप स्विच ऑफ कर दें लाइट या फैंस को। रिसाइकल का क्या मतलब होता है कि प्लास्टिक बॉटल्स जो हैं उसको अगर हम देखें इस्तेमाल कर सकते हैं स्टोरेज करने के लिए, रीयूज़ कर सकते हैं। और रिसाइकल में हम सेग्रीगेशन करते हैं वेस्ट प्रोडक्ट्स का। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके ऊपर भी बहुत बार एग्जाम में, मतलब ये जो आपका टॉपिक है रिड्यूस रिसाइकल, हमारे इन्वायरमेंट में इस, इस, इस पर्टिकुलर बात पर आपने देखा होगा बहुत बार बहुत ध्यान दिया जाता है। तो reduce is the second option, recycle is the third option and reuse is the first. तो the answer correct is A. दो हेल्दी पॉटेड प्लांट्स थे ए और बी, आपने उसको डार्क रूम में रखा तीन दिन के लिए और सेपरेट ग्लास प्लेट्स पर रखा। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन, तो आप जानते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है किसको बेटा, CO2 को। उसके बाद आपने उसको वैसलीन जार पे रखा, एयर टाइट कर दिया उसको वैसलीन लगाकर, सनलाइट में रखा और फिर स्टार्च की प्रेजेंस को चेक किया। ए प्लांट के अंदर स्टार्च नहीं आया, क्यों? क्योंकि स्टार्च बनने के लिए CO2 plus water से ग्लूकोज या स्टार्च बनता है, CO2 नहीं था। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? बी, क्योंकि उसे KOH ने क्या कर लिया? एब्जॉर्ब। बहुत सारे प्लांट्स जो है उनके एंडोस्केलेटन बनते हैं इस कंपाउंड से, फोटोसिंथेसिस से ये इनकॉर्पोरेट होता है लाइफ फॉर्म्स में, सनलाइट की प्रेजेंस में। Molecule cycle convert itself from atmosphere और dissolved in water into glucose, और ग्लूकोज मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाता है जब ये वाटर के साथ मिलता है। तो हम जानते हैं CO2 plus water से मिलता है ग्लूकोज, तो कौन सा कंपाउंड है? कार्बन। ऑक्सीजन तो ऑप्शन ही नहीं है यहाँ पे, कार्बन। ऑर्गेनिजम्स बहुत सारे ट्रिक लगाते हैं, डिफरेंट वेज लगाते हैं टू ब्रेक डाउन CO2 और वाटर को, ग्लूकोज को CO2 और वाटर में कन्वर्ट करने के लिए, क्रेब्स साइकिल जिसको हम कहते हैं जनरली। ऑक्सीजन लेकिन अगर लैक करता है तो पायरुवेट ब्रेक डाउन हो जाता है, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो लैक्टिक एसिड क्या है? तो C three H six O nine, तो सी थ्री मतलब क्या है? Three carbon, C option. Statement पढ़ें और करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करें कि सेलुलर रिप्रोडक्शन में गोल्गी अपरेटस एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। Process by which single cell divide into two, जी नहीं, बिल्कुल ऐसा कोई पॉइंट नहीं होता है। रिप्रोडक्शन के अंदर न्यूक्लियस का ज़्यादा रोल रहता है हमेशा ही, और वेसिकल्स का। राइबोसोम होते हैं सरफेस पे अटैच जो कि प्रोटीन मैन्युफैक्चर करते हैं, ये तो R E R rough endoplasmic reticulum की बात हो रही है। स्टोरेज एंड मॉडिफिकेशन, ये बात सही है। Keep cell away by digesting foreign materials, ये लाइसोसोम्स होंगे बेटा। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? C. They are found to be very sensitive to the levels containment like sulphur. Next question है, तो सल्फर डाइऑक्साइड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें माने जाते हैं, सेंसिटिव होते हैं, यानी कि पॉल्यूशन इंडिकेटर्स होते हैं, बायो इंडिकेटर्स होते हैं बार्क ऑफ ट्रीज पर, और पॉल्यूशन आता है तो इनका नंबर कम हो जाता है। हम जानते हैं क्वेश्चन बहुत सारे NTSE में पूछा जाता है। लाइकन्स। यूग्लेना क्या है? यूग्लेना एक सिंगल सेल यूकारियोट है या प्रोटिस्ट है। अमीबा क्या है? हम सब जानते हैं सूडोपोडिया बनाने वाला ऑर्गेनिज्म। और माइकोराइजा क्या है? फंगस जिसका एसोसिएशन होता है with plant roots, symbiotic association. तो इस पे भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है आज से पहले भी, तो हमें ये बात भी बेटा हमेशा ध्यान रखनी है, symbiotic association. Which of the following gas makes up 78% of our atmosphere and also a part of many molecules like protein, nucleic acid and vitamins? तो कौन सी चीज़ है जो 78% हम सब जानते हैं? नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन ही जो है हमारा नाइट्रोजनस बेस पर शुगर प्लस फॉस्फेट मिलाकर न्यूक्लिक एसिड या विटामिन्स में भी आता है। तो यहाँ पे आंसर होगा ए।
रॉबर्ट हुक ने क्या ऑब्जर्व किया था? सेल को ऑब्जर्व किया था। एंटोन वॉन लीवेनहॉक ने फ्री सेल्स, रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस और जे परकिंजे ने प्रोटोप्लाज्म। तो ए का टू होना चाहिए, बी का वन होना चाहिए, सी का थ्री, डी का फोर। तो यहाँ पे आंसर हो गया ए। हाइड्रा क्या है? तो हाइड्रा हमेशा हम कहते हैं इंडिविजुअल रहता है, कोराल्स कॉलोनीज में रहते हैं। कोराल्स के अगर आप टाइप देखें तो आपने पढ़ा होगा कहीं ना कहीं अटॉल होता है, फ्रिंजिंग होता है, बैरियर रीफ्स होते हैं इसमें। स्पॉन्जिला में होल्स होते हैं और राउंड वॉर्म जो है इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन टीनिया कर सकता है। तो ए के साथ टू होना चाहिए, बी के साथ one, C three, D four. तो यहाँ पे आंसर हो गया सी। लिम्फ के बारे में लास्ट तीन क्वेश्चन बचे। लिम्फ के बारे में आपको सही स्टेटमेंट बतानी है, करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो it carries blood away from the heart to the various bodies and ensure that blood flow only in one direction. ऐसा नहीं होता। हार्ट से जो पूरी बॉडी को सप्लाई करता है वो आर्टरी होती है। <coughs> स्मॉलर वेसल्स में to bring blood in contact with the all individual cells, ऐसा भी नहीं होता। इसका मेन फंक्शन वापस ले जाना होता है, ना कि सेल्स को सप्लाई करना। Circulate around the body and to clot the blood, जी नहीं, क्लॉटिंग फैक्टर्स इसमें नहीं होते, प्लेटलेट्स नहीं है। Carries digested and absorb fat from intestine, बिल्कुल कैरी करता है, जिसका नाम होता है लैक्टियल, जिस लिम्फ वेसल का नाम होता है drain fluid from back to into the blood, venous blood, ये बात सही है डी। इसलिए लिम्फ को हम क्या बोलते हैं बेटा? मिडल मैन, मिडल मैन और टिश्यू फ्लूइड। माउथ नहीं होता फूड के इंजेशन के लिए। It ingest the food by encircling it by forming pseudopodia. When the food is completely encircled, the food is engulfed in the form of a bag called food vacuole. Excess food को आप एब्जॉर्ब करते हो in the form of glycogen and lipids. The undigested food gets collected in the food vacuole and thrown out of the body by rupturing cell membrane. तो जहां पर हमारा वर्ड आ गया सूडोपोडिया, वहीं पर हमें समझ में आ जाना चाहिए था कि सूडोपोडिया हमेशा अमीबा में ही हमें देखने को मिलते हैं। क्लैमिडोमोनास एक एल्गी है, हाइड्रा निडारिया में आता है जिसके पास टेंटेकल्स होते हैं, और सी एनिमोन के पास भी टेंटेकल्स होते हैं, ये भी निडारिया फाइलम में आता है। तो बी ऑप्शन। लास्ट क्वेश्चन की प्लांट को चाहिए ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए न्यूट्रिएंट्स, कौन सा है जो एयर और वाटर से आता है? तो भाई एयर और वाटर के थ्रू जो आने वाला है, इसमें से अगर हम देखते हैं तो नाइट्रोजन, आर्गन, हीलियम और ऑक्सीजन, ये आपके पास चार ऑप्शंस थे इस क्वेश्चन के लिए। तो नाइट्रोजन तो आप देखो थोड़ी देर पहले ही पढ़ चुके हो कि कहाँ से आता है, एसोसिएशन ऑफ रूट से या नाइट्रोजन फिक्सेशन से।
अमोनिया से हम कन्वर्ट करते हैं। आर्गन और हीलियम कौन सी गैसेस हैं? इनर्ट गैसेस। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन है फोर, दैट इज ऑक्सीजन। कौन सा ऑप्शन है बेटा? ऑक्सीजन, जो हमें एयर से, ऑक्सीजन एयर से आ सकता है और वाटर एच टू ओ के ब्रेकडाउन से प्लांट में ऑब्टेन होता है। तो इसी के साथ बेटा ये NTSE stage 1 Odisha का पेपर भी हमने पूरा सॉल्व कर लिया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा हमें सपोर्ट करते रहें। Thank you so much for watching the video.